कक्षा आठ संस्कृत। देखिए बच्चों, इससे पहले हमने आप लोगों को शब्द रूप के बारे में जानकारी दी थी। आज हम आपको सर्वनाम शब्दों के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी देंगे। जिसमें आता है हमारा अस्मद। अस्मद माने होता है मैं, हम। जब हम कोई भी वाक्य बनाते हैं, वहाँ पे मैं या हम होता है तो एक वचन और द्विवचन के हिसाब से हम उसमें अस्मद का प्रयोग करते हैं। ठीक है, इसमें क्या है, पहला होता है विभक्ति, दूसरा होता है एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। पहले में होता है प्रथमा विभक्ति में क्या होता है, विभक्ति के नीचे प्रथमा लिखते हैं। प्रथमा विभक्ति में होता है अहम, अहम माने मैं, आवाम वयम, आवाम माने हम दोनों, वयम माने हम सब। उसी प्रकार से द्वितीय विभक्ति में क्या होता है, माम, माँ, आवाम। देखिए आवाम ऊपर और नीचे दोनों जगह मैच कर गया है, आपको बड़ी आसानी से याद हो जाएंगे। नौ, आसमान, नाह। उसके बाद में हमारा आता है, आता है तृतीया विभक्ति। तृतीया विभक्ति में है मया, आवाभ्याम और अस्माभि। इसमें जरूर तीनों अलग अलग हो गए, लेकिन अब देखिए चतुर्थी में फिर मैच करेगा। चतुर्थी विभक्ति में मयाम, में, आवाभ्याम। देखिए आवाभ्याम दोनों का ऊपर नीचे एक हो गया है, तृतीया और चतुर्थी में। उसके बाद में हमारा नौ, नौ द्वितीया विभक्ति में भी द्विवचन में आया था। और अस्मभ्याम, अस्मभ्यम और ना। देखिए द्वितीय वचन, द्वितीय विभक्ति में बहुवचन में ना आया था, इसमें भी ना आया है। अब हमारा आता है पंचमी विभक्ति। पंचमी विभक्ति में है मत, आवाभ्याम। देखिए तीनों में, तृतीया, चतुर्थी और पंचमी तीनों में आवाभ्याम हो गया। अस्मत्, अस्मत् हमारा हो गया। अब हमारा आया षष्ठी विभक्ति। षष्ठी विभक्ति में मम, में, में चतुर्थी में भी था और षष्ठी विभक्ति में भी आ गया। आवयो, आवयो और उसके बाद नौ, चाहे आवयो लिखें चाहे तो आप नौ का प्रयोग कर सकते हैं। तो देखिए तीन जगह आया है, द्वितीया, फिर चतुर्थी और षष्ठी, बड़ी आसानी से याद हो जाएंगे, द्वितीया, चतुर्थी, षष्ठी। उसके बाद में अस्माकम ना, और वही ना में भी आया है। देखिए द्वितीया बहुवचन में ना, चतुर्थी बहुवचन में ना और षष्ठी बहुवचन में ना। उसके बाद में हमारा आया है सप्तमी। सप्तमी में मैं, आवयो, आवयो षष्ठी में भी है और सप्तमी में भी आया है। अस्माशु, अस्माशु हमारा जरूर अलग है। फिर से देखिए प्रथमा में अहम, आवाम, वयम, द्वितीया में माम, मा, आवाम, नौ, अस्मान, नः, तृतीया विभक्ति में मया, आवाभ्याम, अस्माभिः, विसर्गें लगी हैं यहाँ पे। चतुर्थी में म्याम, में, आवाभ्याम, नौ, अस्मभ्याम, नः, पंचमी में मत, आवाभ्याम, अस्मत्, षष्ठी में मम, में, आवयो, नौ, अस्माकम, नः, सप्तमी में मयि, आवयो, अस्माशु। ठीक है, अब आप लोग अस्मत् के शब्द रूप लिख लें और याद कर लें। ओके।